नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia में। मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह को लेकर महाराष्ट्र में जमकर हंगामा हो रहा है। bjp राज्य की उद्धव सरकार पर हावी है। अब शिवसेना ने अपने मुख्य पत्र सामना में विपक्ष के आरोपों पर एक संपादकीय लिखा है। शिवसेना ने कहा है कि bjp परमबीर सिंह को सिर माथे पर बैठाकर नाच रही है और सरकार को बदनाम करने के लिए परमबीर सिंह का इस्तेमाल कर रही है। ये सब कुछ साजिश का हिस्सा है। शिवसेना ने आगे कहा कि मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह भरोसे लायक अधिकारी बिल्कुल नहीं है, उन पर विश्वास नहीं रखा जा सकता, ऐसा मत कल तक bjp का था, लेकिन उसी परमबीर सिंह को आज bjp सर पर बैठाकर नाच रही है। पुलिस आयुक्त पद से हटते ही परमबीर सिंह साहेब ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को एक पत्र लिखा। उसमें वो कहते हैं, गृहमंत्री देशमुख ने सचिन वाजे को हर महीने 100 करोड़ रुपए जुटाने का टारगेट दिया था। परमबीर सिंह के खिलाफ सरकार ने कार्रवाई भी की है, इसलिए उनकी भावनाओं का विस्फोट समझ सकते हैं। शिवसेना ने आगे कहा कि परमबीर सिंह निश्चित तौर पर एक धड़ाकेबाज अधिकारी हैं। उन्होंने कई जिम्मेदारियों का बेहतरीन ढंग से निर्वहन किया है। सुशांत सिंह राजपूत प्रकरण में उनके नेतृत्व में पुलिस ने अच्छी जांच की, इसलिए सीबीआई को अंत तक हाथ मलते रहना पड़ा। कंगना नामक अभिनेत्री का मामला उन्होंने बेहतरीन ढंग से संभाला, परंतु अंटालिया मामले में विरोधियों ने उन पर आरोप लगाया। ये सत्य होगा, फिर भी किसी पुलिस अधिकारी द्वारा ऐसा पत्र लिखकर सरकार को आरोपियों के कटघरे में खड़ा करना उचित नहीं है। मोहम्मद अखलाक हत्याकांड के लिए सुर्खियों में रहा बिसहड़ा गांव में bjp नेताओं का जमकर विरोध देखने के लिए मिल रहा है। दरअसल भारतीय जनता पार्टी के पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष मोहित बेनीवाल को ग्रेटर नोएडा के बिसहड़ा गांव में एक सभा को संबोधित करना था, लेकिन मोहित बेनीवाल जब गांव पहुंचे तो लोगों ने उनका जमकर विरोध कर दिया। यहां bjp नेताओं के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। इस पूरे घटनाक्रम का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहा है। काफी मशक्कत के बाद ही ग्रामीणों को समझाया बुझाया जा सका। bjp सरकार के चार साल पूरे होने पर मोहित बेनीवाल को नोएडा, ग्रेटर नोएडा और जेवर में तीन जनसभाएं करनी थी। नोएडा में जनसभा करने के बाद बेनीवाल सैकड़ों समर्थकों के साथ बिसहड़ा गांव पहुंचे, लेकिन मंच पर पहुंचते ही ग्रामीणों ने उनका विरोध शुरू कर दिया। गांव के युवक bjp के खिलाफ नारेबाजी करने लगे। तमाम लोग जनसभा को छोड़कर जाने लगे, लेकिन स्थानीय bjp नेताओं ने लोगों को समझाया बुझाया और उसके बाद किसी तरह जनसभा हो सकी। दरअसल गांव के लोग सरकार से बेहद नाराज हैं। करीब तीन महीने पहले गौतम बुद्ध नगर में दनकौर ब्लॉक को खत्म कर दिया गया। अब यहाँ सिर्फ तीन पंचायत क्षेत्र यानी दादरी, बिसरख और जेवर हैं। इनका परिसीमन करते वक्त दादरी ब्लॉक के गांव को निकालकर बिसरख ब्लॉक में शामिल कर दिया गया था। ये गांव ठाकुर बाहुल्य है।
ग्रामीणों का आरोप है कि इसके पीछे ठाकुर समाज की राजनीतिक शक्ति को कम करने की साजिश है। नाराजगी की दूसरी वजह भी बताई गई कि नए परिसीमन के हिसाब से जिला पंचायत के वार्ड नंबर एक को अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित कर दिया गया, जिसको लेकर लोगों में नाराजगी है। दादरी क्षेत्र का बिसहड़ा वही गांव है जो 2015 में मोहम्मद अखलाक नाम के व्यक्ति की हत्या के मामले में सुर्खियों में आया था। 28 सितंबर 2015 को भीड़ ने हमला कर बावन वर्षीय मोहम्मद अखलाक की हत्या कर दी थी। उस पर गौवंश का मांस रखने का आरोप था। दिल्ली में आने वाले तीन दिन बादल छाए रहेंगे, साथ ही हल्की बारिश के साथ ओलावृष्टि का अनुमान भी लगाया जा रहा है। इसका असर दिल्ली के बढ़ते तापमान पर भी पड़ेगा और आज का न्यूनतम तापमान 16.2 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। हल्की बारिश के बाद भी दिल्ली का मौसम सुबह शाम के वक्त सुहाना रहेगा। हालांकि दोपहर का तापमान 36 डिग्री सेल्सियस तक जाने का अनुमान भी है, जिस वजह से उमस और नमी दिल्ली वासियों के लिए परेशानी का सबब बन सकती है। भारतीय मौसम विभाग के जरिए जारी दिल्ली एनसीआर का एक हफ्ते का ताजा अपडेट कुछ इस तरह है। 22 मार्च न्यूनतम तापमान करीब 2 डिग्री सेल्सियस तक आज बढ़ सकता है। अनुमान जताया जा रहा है कि न्यूनतम तापमान 18 डिग्री सेल्सियस रहेगा, वहीं अधिकतम तापमान 34 डिग्री सेल्सियस बने रहने के कयास हैं। बादल छाए रहने के साथ हल्की बारिश और ओले गिरने की आशंका भी मौसम विभाग ने जताई है। इसके साथ ही 23 मार्च न्यूनतम तापमान में एक प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज की गई है और इस दिन का तापमान 19 डिग्री सेल्सियस तक बना रहेगा। अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस रहेगा। बादल छाए रहने के साथ ही हल्की बारिश भी हो सकती है, ओले भी गिर सकते हैं। 24 मार्च की बात करें तो अनुमान जताया जा रहा है कि अधिकतम तापमान एक प्रतिशत की गिरावट दर्ज की जाएगी, जो कि 18 डिग्री हो रहेगा और अधिकतम तापमान जो है वो भी गिर सकता है, यानी कि 32 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। बारिश और बूंदाबांदी हो सकती है। 25 मार्च की बात करें तो यहाँ पर तीन दिन हुई बारिश से दिल्ली में बढ़ती गर्मी से कुछ राहत जरूर मिलती दिख सकती है। न्यूनतम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस तक लुढ़कने का अनुमान है, तो वहीं अधिकतम 32 डिग्री रहेगा। 26 मार्च की बात करें तो अनुमान जताया जा रहा है कि न्यूनतम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस और वहीं अधिकतम तापमान बीते दिन से 2 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी दर्ज की जा सकती है, यानी कि 34 डिग्री हो जाएगा। तेज हवाएं चल सकती है, आंधी हो सकती है और हवा की जो गति है वो 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। यानी कि अगर देखा जाए तो ये पूरा सप्ताह दिल्ली वासियों के लिए थोड़ा सा राहत भरा रह सकता है। GoodMorningIndia की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Newz World India.